अस्सलाम अलेकुम दोस्तों में आनाय मक्सूद और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल चेकीहल टेप्स वाट्सप हम सभी इस्तेमाल करते हैं और यहां पर हमें वाट्सप के नए नए फीचर के अपडेट्स मिलते रहते हैं तो जिहां बहुत इंटेस्टिंग फीचर जल्द ही आपको वाट्सप में देखने वाला है वो है वाट्सप कम्यूटी क्या है WhatsApp Community, कितना फायदा होगा आपको इस feature से, कौन कौन से चीज़े ऐसी हैं जो कि आपको WhatsApp Community में मिलने वाली है तो जी हाँ सबसे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सस्क्राइब ने किया है, वीडियो पॉस करके मेरे चैनल को सस्क्राइब कर लें, बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें तो जी हाँ WhatsApp में, WhatsApp Community जो feature है, वो beta version लाँच हो चुका है, जल्द ही आपके phone पे देखने को मिलेगा यहाँ पे WhatsApp यह कह रहा है कि जो Community feature है, यह काफी जादा user friendly है इससे group admin को community के अंदर जो multiple groups होंगे, उसमें बहुत अच्छा control देखने को मिलेगा और यहीं पे Community में जो है, जो group admin है, वो सिर्फ group नहीं, बलकि multiple छोटे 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 group को control कर सकता है और उसमें बना सकता है अब यहाँ पे WhatsApp यह कह रहा है कि Community में क्या है, कि आप जैसे की parents, society, school, इस तरीके के छोटे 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 groups को connect किया जा सकता है एक community के अंदर जो group admin है, वो भी किसी भी तरीके के group में अपने update को share कर सकता है, और अच्छी बात यह होगी कि जो community के अंदर एक ही category के जो भी groups हैं, उसको manage कर सकते हैं और उसमें post को देख सकते हैं, और अच्छी बात यह होगी कि अगर इस community में आप जुड़ जाते हैं, तो उसके अंदर जितने भी groups हैं, उसमें आप किसी भी group में आसानी के साथ जा सकते हैं और community के जरिये, बच्चों के parents को update देने में बहुत आसानी हो जाएगी, वो individual किसी भी parents को update दे पाएंगे चैट के बगल में आपको community type का option दिख जाएगा, जहां पर जाके नई community को आप create कर पाएंगे उसके राब और अच्छी बात ये भी होने वाली है कि आपको यहां पे जो heavy files होती थी, बड़ी files होती थी, आप उसको upload नहीं कर पाते थे, उसको भी upload कर पाएंगे especially यहां पे आपको polling को option दिए जाएगा कि आप poll भी करा सकते हैं उस particular group में 32 लोगों के साथ आप group calling कर सकते हैं और यहीं पे group में आप 1024 लोगों को आप जोड़ सकते हैं तो यह होंगे whatsapp community के feature जल्द ही आपके phone पे देखने के मिलेगा for example आपने community create किया अपने society के नाम से और उस society के आपने multiple groups बनाया जैसे कि मालो health care से related, आपने vendor से related, आपने plumber से related, आपने electrician से related इस community के अंदर, society community के अंदर जिसने भी लोगों को आप add की हैं वो multiple group में जा सकते हैं जिसमें जाना चाहें और उसके अलावा आप जो admin है वो बहुत आसानी के साथ manage कर पाएगा और large file को भेज पाएगा, polling करा पाएगा ये सारी चीज़ें आपको देखने को जल्द ही मिलने वाली हैं तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो इसको like जरूर करें अपने दोस्तों को share करें ताकि whatsapp चलाने वाले इस community tab जैसे ही आता है उसको enjoy कर पाएगा और अपने तरीके से इस्तिमाल कर पाएगा